हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 6 अगस्त और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 6 अगस्त 2024 के most important daily current affair के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए बात करते हैं कल के Current affairs का। कल हम लोगों ने जो चीज़ें पढ़ी थी उसका रिविजन करेंगे, उसके बाद आज की तरफ बढ़ेंगे। कल हम लोगों ने पढ़ा था 3 अगस्त को मनाया गया भारतीय अंगदान दिवस, इंडियन ऑर्गन डोनेशन डे। इसके अलावा अभी 2023 में वैश्विक कृषि निर्यात में भारत की रैंक 8वीं हो गई है। मौसम के पूर्वानुमान के लिए अभी हिमाचल प्रदेश में नए डॉपलर रडार स्थापित किए जाने की घोषणा हुई है। एनसीईआरटी ने कक्षा 6 से 8 तक के लिए बैगलेस डेज साल भर में 10 ऐसे घोषित करने की घोषणा की है। मतलब 10 ऐसा दिन होगा जब बैग लेकर नहीं जाना होगा बच्चों को। और झारखंड राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए मुख्यमंत्री मैया योजना शुरू की है। और अभी हाल ही में भारतीय नौसेना ने रूस की नौसेना के साथ मिलकर के समुद्री साझेदारी अभ्यास एमपीएक्स किया हुआ है। इसके अलावा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के लिए भारत अमेरिकी मिशन के लिए मुख्य अंतरिक्ष यात्री शुभांशु शुक्ला चुने गए हैं। ये गगनयान के भी यात्री हैं। राष्ट्रीय आवास बैंक के नेशनल हाउसिंग बैंक के नए एमडी और सीईओ बन गए हैं संजय शुक्ला। भारत और यूके के वैज्ञानिकों ने पूर्वोत्तर क्षेत्र में मुड़े हुए पंजे वाली छिपकलियों की 6 नई प्रजातियां खोजी हैं। इसके अलावा गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई को आईआईटी खड़गपुर ने मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया है। ये टॉप 10 Current affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका हम लोगों ने वन लाइनर फॉर्मेट में रिवीजन किया है। कल इसके बारे में हम लोगों ने डिटेल से पढ़ा था। अच्छा, एक और ज़रूरी बात दोस्तों, mjt ऐप का नया अपडेट आ गया है, तो फटाफट से सभी लोग अपडेट कर लो। और नए अपडेट के साथ ही बहुत ही स्पेशल ऑफर्स भी दिए गए हैं, तो आप जाइए वहाँ पर सरप्राइज ऑफर का फ़ायदा उठाइए। mjt ऐप पर अभी वन लाइनर में मैं देने वाला हूँ आपको जनवरी से जुलाई तक का, तो उसके लिए वेट कीजिएगा। आज दिन में आ जाएगा, कल थोड़ा सा बाकी रह गया था काम, आज हो जाएगा पूरा। पहला क्वेश्चन देखते हैं, बीएसएफ के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे सौंपा गया? तो दोस्तों बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के नए महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है किसे? दलजीत सिंह चौधरी जी को। दलजीत सिंह चौधरी जी ये सशस्त्र सीमा बल के डायरेक्टर जनरल हैं और इनको बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल का नया पदभार दिया गया है। क्यों दिया गया है? क्योंकि बीएसएफ के जो महानिदेशक थे उनको अभी हटा दिया गया था। अतिरिक्त प्रभार कब मिलता है, एक्स्ट्रा चार्ज कब मिलता है? जब अचानक से कोई सीट खाली हो जाती है। ठीक है, तो अचानक से ये सीट खाली हुई। क्यों अचानक से खाली हुई भाई? उनको तो नियुक्त किया गया था लंबे समय के लिए। तो कारण देखिए अभी निकल करके जो बातें आ रही हैं कि जम्मू एंड कश्मीर बॉर्डर्स पर बहुत सारे पाकिस्तानी, लगभग 600 के आसपास में पाकिस्तानी आ, कह सकते हैं कि मिलिटेंट्स या बहुत सारे ऐसे लोगों के घुसपैठ होने की खबरें आई। और जब ये news सामने निकल करके आई तो तुरंत एक्शन लिया गया बीएसएफ के चीफ नितिन अग्रवाल पर।
उनको वहाँ से हटाया गया और जब ये हटाया गया तो सीट खाली हो गई महानिदेशक का। तो फिर आनन फानन में अभी के लिए फिलहाल अतिरिक्त प्रभार सौंप दिया गया है दलजीत सिंह चौधरी जी को, जो कि सशस्त्र सीमा बल के एसएसबी के महानिदेशक हैं वर्तमान में। दलजीत सिंह चौधरी जी दोस्तों ये आईटीबीपी में भी काम कर चुके हैं एडिशनल डायरेक्टर जनरल के रूप में, और सीआरपीएफ में भी एसडीजी के रूप में काम कर, कर चुके हैं। ये चार बार वीरता पदक से सम्मानित किए गए हैं। इसके अलावा पुलिस पदक और विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति का पुलिस पदक, ये सब के विजेता ये रहे हैं। बीएसएफ की बात करें अगर तो 1 दिसंबर 1965 को स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है, मोटो है जीवन पर्यंत कर्तव्य। अभी कुछ दिन पहले बीएसएफ से एक और news आई थी जब इसने go with the trees, go with the trees नाम से, विद द ट्रीज नाम से एक वृक्षारोपण अभियान आयोजित किया था, ठीक है ना, श्रीनगर में। तो वो भी चर्चे में आया था तब बीएसएफ, मैंने आपको बताया था। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कुछ और प्रमुख नियुक्तियां जो हुई हैं हाल ही हाल फिलहाल में, उनका रिवीजन करेंगे। प्रीति सूदन UPSC की नई अध्यक्ष बनाई गई हैं। मनोज मित्तल सिडबी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं। अब केवी सुब्रमण्यम को फेडरल बैंक का एमडी और सीईओ बनाया गया और वहीं Arun Kumar Bansal Paytm payment bank के नए एमडी और सीईओ हैं। रजत शर्मा एनबीडीए के अध्यक्ष हैं और धीरेन्द्र ओझा पीआईबी के नए महानिदेशक बने हैं। रवि अग्रवाल सीबीडीटी के नए अध्यक्ष और विक्रम मिस्री को नया विदेश सचिव बनाया गया है। अगला, हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री ने कहां पर तीन नए आपराधिक कानूनों के लिए ई साक्ष्य, न्याय सेतु, न्याय श्रुति और ई समन ऐप लॉन्च किया? तो देखिए अभी चार ऐप लॉन्च किए गए हैं गृह मंत्री जी के द्वारा। गृह मंत्री अमित शाह जी ने अभी चंडीगढ़ में चार नए ये ऐप लॉन्च किए हैं और ये चार नए ऐप और पोर्टल जो हैं ये तीन नए जो आपराधिक कानून अभी लागू किए गए थे ना, उन पर आधारित हैं, उनको और सरल बनाने के लिए ये लागू, ये लॉन्च किए गए हैं। सरल कैसे बनाया जाएगा, मतलब उन कानूनों के बारे में क्या धाराएं हैं, किसके लिए क्या प्रावधान हैं, वो सब की जानकारियाँ इसमें होगी। कहाँ कहाँ पर कौन सा कानून लगेगा, क्योंकि आप देख रहे हो बहुत सारा चेंज हुआ था नियम, ठीक है। मैंने इस पर आपको वीडियो भी दी हुई थी। तीन नए जो कानून आए थे, मतलब कानून नहीं आए थे, तीन नए दंड संहिता में परिवर्तन कर दिए गए थे तीनों के नाम जो पहले से चला करता था। जैसे भारतीय न्याय संहिता हो गई थी, ठीक है ना, आईपीसी का दंड संहिता का नाम बदलकर भारतीय न्याय सुरक्षा संहिता हो गई थी। इसके अलावा भारतीय साक्ष्य अधिनियम हो गया था बीएसए। तो ये बीएनएस, बीएनएसएस और बीएसए, इसके तहत जो जो भी धाराएं हैं, जो भी नियम कानून है, वो इन चार ऐप के माध्यम से थोड़ा और आसान हो जाएगा लोगों को समझने वगैरह में। जैसे, जैसे ई साक्ष्य जो होगा, ये इसके तहत सभी प्रकार की वीडियोग्राफी, फोटोग्राफी और गवाही ये ई एविडेंस सर्वर पर सेव हो जाएगी इसके तहत, ठीक है। तो मैंने आपको उसमें बताया था ना कि सा-, साक्ष्य संहिता के तहत हर एक व्यक्ति का अधिकार भी होगा कि वो क्या प्रोग्रेस चल रहा है वो भी देख सके। साथ ही साथ जब भी पुलिस इन्वेस्टिगेशन करने जाएगी, जब भी कुछ भी होगा तो साक्ष्य जो है तुरंत लिया जाएगा और तुरंत अपलोड किया जाएगा। कोई साक्ष्य उसके साथ यानी, आ, जो सबूत होंगे उसके साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकता।
ई समन के तहत सभी साक्ष्य इलेक्ट्रॉनिक रूप से कोर्ट में, पुलिस स्टेशन और उस व्यक्ति को भेजे जाएंगे जिसे समन भेजा जाना है, ठीक है ना। ई समन भेजा जाएगा। ई समन के बारे में भी आपको बताया गया था उसी टाइम जब ये आया था तब, ठीक है ना। तो ई समन मतलब कि अगर सामने से समन जा करके नहीं चिपका सकते हो तो ई समन उसके पास ईमेल करके या किसी भी प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक रूप से उसके पास समन भेज दो एटलीस्ट। न्याय सेतु, इस पर डैशबोर्ड पर पुलिस, मेडिकल, फॉरेंसिक, अभियोजन, जेल आपस में सब कनेक्टेड रहेंगे। न्याय श्रुति, इसके माध्यम से न्यायालय वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गवाहों की सुनवाई कर सकेगा। तो कई कई बार अपराधियों को ले जाने और लाने में बहुत रिस्क होता है, ठीक है ना, जेल से न्यायालय, न्यायालय से जेल, तो ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भी हो सकेगा। तो ये सब अभी चंडीगढ़ में लॉन्च किया इन्होंने। अगर चंडीगढ़ में ये लॉन्च हो गया है तो चंडीगढ़ नए आपराधिक कानूनों को हो सकता है जल्दी से पूरा कार्यान्वयन भी करने लगे। तो जब वहाँ पर कार्यान्वयन होने लगेगा तो ये पहला स्थान भी बन जाएगा, ठीक है ना। तो चंडीगढ़ नए आपराधिक कानूनों को लागू करने वाला पहला स्थान होगा, पहला केंद्र शासित प्रदेश आप कह सकते हो। हाल ही में केंद्र सरकार ने कितने नए राष्ट्रीय हाई स्पीड कॉरिडोर परियोजना को मंजूरी दी है? तो केंद्र सरकार ने दोस्तों अभी आठ नए राष्ट्रीय हाई स्पीड कॉरिडोर परियोजना को मंजूरी दी है। National high speed corridor project को मंजूरी दी है। केंद्र सरकार के द्वारा ये पचास हजार छः सौ पचपन करोड़ की ये योजना है, परियोजना है, जिसमें आठ ऐसे हाई स्पीड रोड कॉरिडोर बनाए जाएंगे। अब इन आठ में से एक तो होगी एट लेन की रोड, ठीक है, तीन होंगे छः लेन की परियोजना, चार होंगे चार चार लेन की परियोजनाएं। कुल 936 किलोमीटर के लंबे सड़कें बनाए जाएंगे और पचास हज़ार छः सौ पचपन करोड़ खर्च किए जाएंगे। बताया जा रहा है कि इसको बनाने में लगभग चार दशमलव चार दो करोड़ मानव दिवस रोजगार पैदा होंगे, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। ओके, अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश में सैन्य तख्ता पलट हुआ? तो दोस्तों अभी भारत के पड़ोसी देश बांग्लादेश में सैन्य तख्ता पलट हो गया है। कल इस पर मैंने आपको एक वीडियो भी दी हुई थी कि शेख हसीना जो हैं ये देश छोड़ करके भाग चुकी हैं, इस्तीफा दे दी हैं, सैन्य तख्ता पलट हो गया है। वहाँ के जो सेना प्रमुख थे उन्होंने इनको मात्र 45 मिनट का अल्टीमेटम दिया था कि 45 मिनट के अंदर अंदर इस्तीफा दो और फिर जहाँ मन हो वहाँ जाओ, ठीक है, क्योंकि सरकार अब तुमसे नहीं चल रही है। तो यहाँ पर बांग्लादेश में पीएम शेख हसीना जो थी, जो कि 20 साल तक वहाँ पर पीएम रही हैं, 20 साल तक प्रधानमंत्री रही हैं और पिछले चार बार से तो लगातार रही हैं, 2009 से तो लगातार ये रही हैं प्रधानमंत्री। तो अब इन्हें इस्तीफा दे करके जाना पड़ा। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि भारत एक बार फिर से इनकी मदद में सामने आया। ये वहाँ देश छोड़ करके भागी और आई दिल्ली में, गाजियाबाद में हिंडन एयरबेस पर इनको उतारा गया एयरपोर्ट पर, और फिर फिलहाल के लिए भारत की शरण में है ये। आगे सुनाई पड़ रहा है कि आगे हो सकता है कुछ दिन यहाँ रुकने के बाद लंदन जाएं। फिलहाल के लिए सेना प्रमुख वहाँ के जनरल वकार उज जमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इन्होंने सरकार बनाने का दावा किया। इन्होंने कहा कि हम यहाँ अंतरिम सरकार का गठन करेंगे और देश चलाएंगे।
पीएम शेख हसीना का इस्तीफा हो गया है और वो इस्तीफा देकर जा चुकी हैं। जनवरी 2024 में अभी ये लगातार चौथी बार जीती थी चुनाव, कुल पांचवी बार ये प्रधानमंत्री बनी थी, लगातार चौथी बार बनी थी पीएम शेख हसीना, ठीक है ना। आगे बढ़ने से पहले एक और ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है दोस्तों। देखिए, अगर आप रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे RRB, NTPC, railway JE, loco pilot या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो इस टाइम पर रेलवे में सबसे बेस्ट मॉक टेस्ट प्रोवाइड कर रहा है टेस्ट बुक। टेस्ट बुक में दोस्तों यहाँ पर आपको प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चंस मिल जाएंगे बिल्कुल सेट वाइज, जैसे जैसे एग्जाम्स हुए थे वो सब यहाँ पर मिल जाएंगे मॉक टेस्ट के रूप में, तो आप अच्छे से प्रीवियस ईयर भी सॉल्व कर सकते हो। इसके अलावा आपको चैप्टर बाय चैप्टर मिलेंगे सब्जेक्ट वाइज। ये क्या होता है, देखिए इस बार टेस्ट बुक ने बहुत अच्छा किया है ये कि सब्जेक्ट में जैसे आपका साइंस है ना, तो साइंस में बायोलॉजी है, बायोलॉजी में chapter by chapter mock test दिए गए हैं। मतलब कि जैसे चैप्टर वन, फिर chapter two, chapter three, chapter three four करके ऐसे ऐसे, तो आप एक एक चैप्टर का बेहतरीन तरीके से मॉक टेस्ट लगा सकते हो और तैयारी कर सकते हो। तो आपको धीरे धीरे पूरा का पूरा जो सिलेबस है वो अच्छे से मॉक टेस्ट के माध्यम से भी कवर हो जाएगा। दूसरी बात ये, यहाँ बहुत सारे सेक्शनल टेस्ट दिए गए हैं, इसके अलावा फुल टेस्ट तो है ही, और सबसे ज़्यादा यूजर्स होते हैं, इस वजह से आप अच्छा खासा अपना एनालिसिस कर सकते हो रैंक वाइज, ठीक है। तो 40 फुल टेस्ट दिए गए हैं, जैसे यहाँ पर सी बी टी टू की बात करें, सी बी टी वन की बात करें, तो ऐसे फुल टेस्ट इसमें इक्कीस हैं, अभी आगे और भी बढ़ने की संभावना है। तो ये सब चीज़ें आपको मिल रही हैं ऐसे ही हर प्रकार के, चाहे जेई हो आरआरबी का, चाहे लोको पायलट हो, चाहे आपका टेक्नीशियन हो, सभी में मिल जाएगा। तो ये सब चीज़ें आपको टेस्ट बुक के फ्यूचर ऑफिसर सेल में मिलेगी। टेस्ट बुक का ऐप डाउनलोड कीजिए या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जा करके आप वेबसाइट से भी ले सकते हो। Test book pass pro yearly वाला लेना, ध्यान रहे yearly test book pass pro, वहां पर MJT coupon code use करना, आपको 12% का डिस्काउंट मिल जाएगा और उसके बाद आप परचेज कर सकोगे। हाईएस्ट डिस्काउंट है, ध्यान रहे MJT coupon code use करना, तभी आपको डिस्काउंट मिल पाएगा और उसके बाद आप इस फ्यूचर ऑफिसर सेल का फ़ायदा उठा पाओगे। आज से तैयारी शुरू कर दो, डेली एक मॉक टेस्ट लगाओ, डेली मॉक टेस्ट लगाने के साथ साथ पूरा एनालिसिस भी देखो अच्छे तरीके से और क्या-क्या आप में सुधार करना है उनकी लिस्ट बनाओ। जैसे कि कुछ चैप्टर्स में आपको दिक्कत देखने को मिलेगी, कुछ मैथ के चैप्टर्स होंगे, कुछ साइंस के चैप्टर्स होंगे जिसमें आपको प्रॉब्लम्स नजर आएगी, तो उसको अगले दिन पढ़ करके तब अगला मॉक टेस्ट लगाना शुरू करो। ऐसा नहीं कि सिर्फ मॉक टेस्ट लगाते जा रहे हो या ऐसा नहीं कि सिर्फ पढ़ते जा रहे हो, साथ साथ में अपना इवेल्युएशन करते चलो और साथ साथ में मॉक टेस्ट लगाते चलो, तब तो आपका स्कोर बढ़ेगा। वरना सिर्फ पढ़ते जाओगे तब भी कोई फ़ायदा नहीं, सिर्फ मॉक टेस्ट लगाओगे तब भी कोई फ़ायदा नहीं, ठीक है ना। नोवाक जोकोविच ने पेरिस ओलंपिक में कौन सा पदक जीता? तो देखिए नोवाक जोकोविच ने पेरिस ओलंपिक में जीत लिया है गोल्ड मेडल। नोवाक जोकोविच सर्बिया के हैं और इनके नाम आपने ग्रैंड स्लैम तो बहुत सुने, लेकिन पहली बार इन्होंने ओलंपिक में गोल्ड जीता है।
ग्रैंड स्लैम तो ये 24 जीत चुके हैं दुनिया में सबसे ज़्यादा, लेकिन अभी गोल्ड जीत गए ये ओलंपिक में। तो ओलंपिक में भाई आ गए ये। और वैसे टेनिस के खिलाड़ी ना इतना पैसा कमा लेते हैं ये लोग ग्रैंड स्लैम से कि इन लोग को ओलंपिक खेलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। ये लोग मतलब बहुत सारे टेनिस खिलाड़ी आप देखोगे बहुत सारे इवेंट में ओलंपिक में हिस्सा ही नहीं लिए हैं, वो वो ओलंपिक वगैरह को इग्नोर कर देते हैं। फिलहाल इस बार नोवाक जोकोविच गए और जीते भी। कार्लोस अल्कराज को इन्होंने फाइनल में हराया और गोल्ड मेडल जीता। ये टेनिस में सबसे उम्रदराज ओलंपिक चैंपियन भी बन गए हैं। वैसे इनके नाम 24 ग्रैंड स्लैम हैं सबसे ज़्यादा। अगला, हाल ही में दक्षिण कोरिया में अमेरिका के नेतृत्व वाली संयुक्त राष्ट्र कमान यानी यूएनसी का 18वां सदस्य कौन बना? तो दक्षिण कोरिया में अमेरिका के नेतृत्व वाली एक संगठन है संयुक्त राष्ट्र कमान यूएनसी, तो उसमें अब 18 सदस्य देश हो गए हैं। 18वां अभी जुड़ा है जर्मनी। ओके, संयुक्त राष्ट्र कमान जो है ये दक्षिण कोरिया में दोस्तों अमेरिका के नेतृत्व वाला एक संगठन है। इसमें ये लोग उत्तर कोरिया के साथ जो बॉर्डर्स का निगरानी करते हैं, देखते हैं कि किम जोंग उन कर क्या रहा है, क्या क्या टेस्टिंग कर रहा है। आप जानते हुए वो भी अजीबोगरीब टेस्टिंग करता रहता है। तो ये सब वहाँ पर आ, उसकी निगरानी के लिए रहते हैं और वो कुछ ऐसा युद्ध वाला स्थिति ना पैदा कर दे, इसके लिए वहाँ पर काम करते हैं। तो ये यूएनसी इसीलिए बनाया गया है। धीरे धीरे इसमें लोग जुड़ते गए, बाकी देश जुड़ते गए और अब 18 सदस्य देश हो गए हैं, जिससे ग्लोबल टेंशन ना बढ़े। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये छोटे मोटे चीज़ें ग्लोबल टेंशन ना बढ़े, इसको सबको देख रहे हैं। यहाँ जो खुले आम यहाँ गदर मचा रहे हैं, कहीं मिसाइल फेंक रहे हैं, कहीं एम्बेसी उड़ा दे रहे हैं, कुछ भी, वहाँ के लिए इन लोग का कुछ नहीं निकल रहा है। और यहाँ पर देखो सदस्य पे सदस्य जोड़े जा रहे हैं। तो ये वही बात है हिपोक्रेसी वाली। आगे 2024 अगस्त में भारत के सबसे युवा ओलंपिक मुक्केबाज रेफरी कौन बने हैं? तो भारत के सबसे युवा ओलंपिक मुक्केबाज रेफरी बन गए हैं साई अशोक। यहाँ पर हैं साई अशोक जी, ये ओलंपिक में गए हैं और अब ये बन गए हैं रेफरी वहाँ पर, ठीक है ना। बॉक्सिंग के रेफरी हैं ये। रेफरी आप जानते हो ना, जो अंपायरिंग का काम करता है और निर्देश वगैरह देता है। तो ये लेफ्टिनेंट कर्नल के पद पर हैं और साई अशोक नाम है इनका। इंडिया के यंगेस्ट बन गए हैं ओलंपिक मुक्केबाजी में रेफरी बनने वाले। पेरिस ओलंपिक में भारत के, भारत की तरफ से गए हुए हैं, ठीक है। अच्छा, पेरिस ओलंपिक चल रहा है, अभी तक तीन मेडल आ चुके हैं। तीन मेडल में तीनों के तीनों अभी ब्रॉन्ज मेडल आए हुए हैं। पेरिस ओलंपिक 11 अगस्त तक चलेगा। पेरिस यानी फ्रांस में है, ठीक है ना। 11 अगस्त तक ये चलेगा। अब देखना होगा इस बार कितना मेडल आता है। पिछली बार तो सात मेडल आए थे, अभी इस बार कुछ अंदाज़ा नहीं है कि कितना आएगा, लेकिन ज़्यादा आने की उम्मीद है क्योंकि पिछली बार शूटिंग से एक भी नहीं आए थे। शूटिंग वगैरह के इवेंट शुरुआत में ही हो जाते हैं, तो वो अब इस बार हुए हैं, तीन मेडल भी आ गए हैं। बाकी के रिजल्ट्स जो होते हैं वो लास्ट में आना शुरू होते हैं, ठीक है ना। मतलब अभी आपको आ, सात या आठ तारीख से दिखना शुरू हो जाएंगे। आठ, नौ, दस में खूब सारे मेडल देखने को मिल सकते हैं, या हो सकता है ना भी मिले। तो मतलब जिसके जिसके फाइनल्स होते हैं वो लास्ट में ही जाकर के पढ़ते हैं। तो उम्मीद है कि इस बार इंडिया अच्छा करे। आप लोग को क्या लगता है बताइएगा। सटीक डेटा प्रबंधन के लिए किसके द्वारा वेब पोर्टल निवाहिका लॉन्च किया गया? निवाहिका। तो अभी हाल ही में सटीक डेटा प्रबंधन के लिए, डेटा मैनेजमेंट के लिए निवाहिका वेब पोर्टल लॉन्च किया है दोस्तों एनआईटी कालीकट ने। National institute of technology Calicut ने अभी निवाहिका वेब पोर्टल लॉन्च किया है for the data management. Information technology के युग में आजकल डेटा का मैनेजमेंट और डेटा की सेफ्टी, सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उसी को रिकॉर्ड करने और सुरक्षित पहुंच की अनुमति देने के लिए ये शुरू किया गया है निवाहिका पोर्टल। ठीक है, अगला, हाल ही में मशहूर नृत्यांगना यामिनी कृष्णमूर्ति जी का निधन हो गया। वह किस नृत्य से संबंधित थी? Very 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 most important, आज का समझ लो ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है। यामिनी कृष्णमूर्ति जी, बहुत बार मैंने आपको पढ़ाया हुआ है स्टैटिक में, ये भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी के दोस्तों ये मशहूर नृत्यांगना थी और इनको तीन के तीनों तीन के तीनों पद्म सम्मान मिल चुके थे, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। इनका अभी निधन हो गया है 84 ईयर की एज में। ठीक है, तो बुढ़ापा के कारण, जनरली बुढ़ापे वाली समस्याओं के कारण इनका निधन हुआ है। वेटरन भरतनाट्यम डांसर यामिनी कृष्णमूर्ति, तो इनसे क्वेश्चन बनेगा ज़रूर, बहुत इंपॉर्टेंट है। भरतनाट्यम की भी ये नृत्यांगना थी और कुचिपुड़ी की भी थी। जन्म इनका तमिलनाडु में हुआ था, बाद में आकर के ये आंध्र प्रदेश में भी रहने लगी थी। भरतनाट्यम जो है ये तमिलनाडु का होता है, तमिलनाडु का होता है और कुचिपुड़ी आप जानते हो आंध्र प्रदेश का। ठीक है ना, तो यामिनी कृष्णमूर्ति जी का नाम याद रखना। इनको पद्मश्री उन्नीस सौ अड़सठ में मिला था, पद्म भूषण मिला था 2001 में, पद्म विभूषण मिला था 2016 में। ठीक है, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। अगला महत्वपूर्ण निधन देख लेते हैं जो पिछले दिनों में हुए। अभी मैंने कल या परसों आपका रिवीजन कराया था अंशुमान गायकवाड़ जी के बारे में, क्रिकेटर और कोच थे ये। कमला पुजारी जैविक खेती के लिए मशहूर किसान थी, पद्मश्री पुरस्कार विजेता हैं, सर्वश्रेष्ठ किसान पुरस्कार भी मिल चुका है। कमला पुजारी का भी नाम याद रखना। राजीव तारानाथ सरोद वादक थे, इनका भी नाम याद रखना। नारायण वाघुल आधुनिक भारतीय बैंकिंग के जनक कहे जाते हैं, 2009 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, इंपॉर्टेंट नाम। मालती जोशी लेखिका थी। सुशील कुमार मोदी ये बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री थे। सुरजीत पातर प्रसिद्ध पंजाबी कवि थे। सुब्रमण्यम धरोसर यक्षगान कलाकार थे। अगला, हाल ही में केंद्रीय समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान यानी CMFRI का निदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो दोस्तों अभी director of Central Marine Fisheries and Research Institute के नए डायरेक्टर नियुक्त किए गए हैं गिनसन जॉर्ज। ग्रिनसन जॉर्ज, ये हैं ग्रिनसन जॉर्ज जो अपॉइंट किए गए हैं सी एम एफ आर आई के नए डायरेक्टर। ये केंद्रीय समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान में समुद्री जैव विविधता और पर्यावरण के प्रमुख रह चुके हैं और अभी यहाँ पर सी एम एफ आर आई के महानिदेशक बने हैं। साथ ही साथ ढाका में दक्षिण एशियाई सहयोग संगम में ये विशेषज्ञ का भी पद संभाल चुके हैं। 20 से ज़्यादा सालों का इनके पास अनुभव है। सी एम एफ आर आई का हेडक्वार्टर कोच्चि केरल में है। क्लियर? चलिए तो बस ये थे आज के दिन के टॉप टेन Current affairs के क्वेश्चन। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और mjt ऐप जरूर अपडेट कीजिए क्योंकि अपडेट में आपको बहुत कुछ नया मिलने वाला है और नए अपडेट में ही वो सारी चीज़ें मिलेंगी। बहुत सारे जो बग थे वो सब भी फिक्स किए गए हैं, तो ऐप को अपडेट कीजिए। यहीं पर आपको वन लाइनर भी दिया जाएगा। इसके अलावा ई बुक वगैरह जिनको चाहिए वो ई बुक ले सकते हो। अर्थवर्ष की है, साइंस है वगैरह वगैरह। लास्ट डे मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक में पहले स्थान पर कौन है? तो अमेरिका है। और, अ, वर्ल्ड वाइड वेब की शुरुआत किस वैज्ञानिक ने की थी? टिम बर्नर्स ली ने की थी। नामदफा टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा सकता है, तो बताइएगा जरूर। इसके अलावा 2022 से पहले राष्ट्रीय अंगदान दिवस कब मनाया जाता था, ये भी बताइएगा। दोनों क्वेश्चंस के बारे में जो भी पता हो डिटेल में जरूर आंसर करना। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर भी भेज दी जाएगी। MJT education टेलीग्राम ज्वाइन करो और mjt ऐप पर आपको क्विज भी मिल जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।